स्वच्छ दिग्रस सुंदर दिग्रस का नारा बुलंद कर दिग्रस शहरवासियों को स्वच्छता और साफ सफाई का कथित संदेश देने वाली दिग्रस नगर पालिका खुद ही गंदगी का केंद्र बन गई है। दिए तले अंधेरे का कहावत पालिका पर सटीक बैठ रहा है, क्योंकि पालिका प्रशासन की लापरवाही के कारण यह हाल नजर आ रहा है। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबैर खान की रिपोर्ट।
दिग्रस शहर की नगर पालिका की यह इमारत किसी म्यूजियम या किसी अजायब घर से कम नहीं। यहाँ कब और कौन सी विलक्षण अद्भुत चीज या मंजर नजर आ जाए, कुछ कहा नहीं जा सकता। हाल ही में यहाँ बंदरों की टोली ने घुसपैठ कर अपनी अजीबोगरीब उटपटांग उछल कूद से कुछ देर के लिए पालिका को मानव प्राणी संग्रहालय में तब्दील कर दिया था। वैसे पालिका में घुसकर उधम मचाने वाली बंदरों की टोली को लेकर शहर वासियों को कोई अचंभा नहीं, क्योंकि शहर की जनता को पहले ही बीते कुछ सालों में जंगल राज का अनुभव मिल चुका है। बहरहाल इस बार नगर पालिका में पालिका प्रशासन की उच्च कोटि की लापरवाही खुलकर सामने आ गई है। यहाँ पर लोग दिन दहाड़े पालिका के भीतर घुसकर पेशाब करने लगे हैं, मानो जैसे नगर पालिका की इमारत कोई पेशाब घर हो। मंगलवार की दोपहर करीब सवा दो बजे नगर पालिका में यह मंजर INBCN news के कैमरे में कैद हुआ है। सामान्य नागरिक कर्तव्य और आचरण को पैरों तले रौंद कर आजकल लोग जहां हल्का होने के लिए धड़ल्ले से नगर पालिका को मूत्रालय में तब्दील करने पर तुले हैं, वहीं पालिका भी मानो अपने कर्मों से इस दुर्गति को पहुंची है। शहर के मुख्य बाजार परिसरों में मूत्रीघर नहीं है। अगर शहर में पर्याप्त मूत्रीघर बनाए जाते तो आज यह नौबत नहीं आती। लेकिन क्या कहे, क्योंकि दिग्रस में एक दौर में तो कथित बाबू छाप नेताओं ने दुकानदारों से पालिका के मूत्री घरों के सौदे बाहर के बाहर निपटा कर मूत्री घरों को ही मुक्ति दे डाली। यह इतिहास है। शायद इसीलिए पॉलिटिकल पावर या राजनीतिक बदमाशी के बारे में गंदा है पर धंधा है ये वाली कहावत मशहूर है, जिसका दिग्रस वासियों ने एक नहीं बल्कि अनेकों बार अनुभव किया है। बहरहाल पालिका की दीवारों पर धूम्रपान करने, थूकने आदि के लिए दो सौ रुपये दंड राशि और कार्यवाही करने की यह लिखावट केवल औपचारिक पहल है। इसका हकीकत से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि जहां यह सूचना या आदेश लिखा है ठीक उसके नीचे ही लोग बेखौफ होकर गंदगी फैला रहे हैं। वैसे गंदगी से याद आया कि पालिका चुनाव की तिथि आने में है और एक बार फिर दिग्रस वासियों को शहर की गंदगी दूर करने का मौका मिलने वाला है। तो देखना होगा क्या इस बार शहर की चुनावी फिजा से निकलकर सामाजिक स्वास्थ्य, बुनियादी विकास शहरवासियों के हिस्से में आता है या फिर वही कूड़ा करकट दोबारा शहर का स्वास्थ्य बिगाड़ देता है।
बहरहाल, पालिका में लोगों के प्रतिनिधि के नाम पर पहुंचे कई प्रतिनिधियों और सरकारी नुमाइंदों ने पहले ही उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। शायद इन्हीं से सीख लेकर कई लोग पालिका को मूत्रीघर समझकर यहां पानी फेरने चले आते हैं। देखना होगा कि आने वाले दिनों में पालिका प्रशासन की यह लापरवाही का मंजर यूं ही बना रहता है या फिर इसमें कुछ सकारात्मक तब्दीली नजर आती है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।